लोकसभा चुनाव के पहले Arvind Kejriwal लगातार नए मामलों में फंसते जा रहे हैं। अब Arvind Kejriwal को आम आदमी पार्टी पर ऐसा संकट आ गया जिसका असर सीधा लोकसभा चुनाव पर पड़ता दिख रहा है, जिस वजह से दिल्ली में खाता खोलने की भी उम्मीदें धूल चाटती नजर आ सकती हैं। मामला किसी जांच एजेंसी का नहीं, सीधे मतदाताओं का है, जिन्होंने Arvind Kejriwal और उनकी पार्टी को वोट नहीं देने का फैसला कर लिया। इतना ही नहीं, उन्होंने अपने इलाकों में आम आदमी पार्टी के नेताओं की एंट्री पर भी बैन लगा दिया। दिल्ली के सैकड़ों गांवों में सर्वसम्मति से फैसला लिया गया। वहां की जनता लोकसभा चुनाव में न तो आम आदमी पार्टी के नेताओं को अपने गांव में घुसने देगी और न ही यहां पर उन्हें वोट देगी। ये सब ऐसे वक्त में हुआ जब उसके दिग्गज नेता Manish Sisodia, Sanjay singh, सत्येंद्र जैन सभी जेल में हैं। दिल्ली शराब घोटाला मामले में मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को बार बार नोटिस दिए जा रहे हैं। दिल्ली सरकार इन परेशानियों से जूझ रही है। ग्रामीणों के एक निकाय ने दिल्ली नगर निगम पर बजट तैयार कर उनमें सलाह नहीं लेने का आरोप लगाया और इन ग्रामीणों ने कहा कि आगामी लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी आपके उम्मीदवारों को गांव में घुसने नहीं दिया जाएगा। महानगर के 360 गांवों का प्रतिनिधित्व करने वाली संस्था दिल्ली पंचायत संघ के बैनर तले लोगों के एक समूह ने निगम के वादे के मुताबिक बजट 2024-25 तैयार करने में उनसे सलाह न लेने को लेकर एमसीडी मुख्यालय पर एक ज्ञापन चिपकाया। ग्रामीणों ने 8 फरवरी को सदन में पेश होने वाले बजट के लिए ग्रामीण निकाय द्वारा सुझाव नहीं लेने के लिए महापौर Shaili Oberoi के खिलाफ प्रदर्शन किया। ग्रामीणों का दावा है कि लगातार संपर्क करने पर महापौर ने उन्हें मिलने का समय नहीं दिया और इसके बाद से खफा होकर निकाय ने एक बयान में कहा कि महापौर द्वारा ग्रामीणों की उपेक्षा बर्दाश्त नहीं की जाएगी और आम आदमी पार्टी को इसका खामियाजा भुगतने के लिए तैयार रहना चाहिए। उन्होंने कहा कि आगामी लोकसभा और विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों को गांव में प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। इसके पहले दिल्ली हाईकोर्ट ने Arvind Kejriwal के खिलाफ चल रहे आपराधिक मानहानि के मामले में खारिज करने से इनकार कर दिया। दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा कि मानहानिकारक सामग्री को रिट्वीट करना मानहानि के समान है। दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा कि दिल्ली के काफी फॉलोअर्स हैं, केजरीवाल के काफी फॉलोअर्स हैं और वीडियो दोबारा रिट्वीट करने से परिणाम समझते हैं। जस्टिस स्वर्णकांत शर्मा ने मामले में Arvind Kejriwal को तलब करने के निचली अदालत के आदेश को बरकरार रखा है। एकल न्यायाधीश ने कहा कि केजरीवाल के एक्स पर कई फॉलोअर्स हैं, वीडियो को रिट्वीट करने का नतीजे समझते हैं, अपमानजनक सामग्री को रिट्वीट करना मानहानिकारक है। आम आदमी पार्टी के संयोजक ने पांडे ने कथित रूप से अपमानजनक प्रकाशन के मूल लेखन यानी ध्रुव राठी और अन्य लोगों पर मुकदमा नहीं चलाया। रिट्वीट किए गए, लाइक किए गए वीडियो के बाद टिप्पणी की और इसके बजाय उन्होंने केजरीवाल के खिलाफ कदम उठाया, जो पांडे की दुर्भावना को दर्शाता है। वकील ने दलील दी, ये दिखाने के लिए कोई सबूत नहीं है कि केजरीवाल ने पांडे की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाने के इरादे से वीडियो को रिट्वीट किया था और इसलिए मानहानि का कोई मामला नहीं बनता।
लोकसभा चुनाव करीब है, सभी पार्टियां चुनाव की तैयारियां कर रही हैं और कांग्रेस है जो सब कुछ छोड़ कुत्तों में उलझी हुई है। हाल ही में मल्लिकार्जुन खड़गे ने बूथ कार्यकर्ताओं की तुलना कुत्तों से कर दी थी, जिसको लेकर तगड़ा हंगामा हो गया। ये सब शांत भी नहीं हुआ कि Rahul Gandhi का एक वीडियो वायरल हो गया, जिसमें Rahul Gandhi अपनी रैली के दौरान एक कुत्ते को बिस्किट खिलाते दिख रहे हैं। जब कुत्ता वो बिस्किट खाने से मना कर देता है तो वो उसी कुत्ते का मुंह लगा बिस्किट अपने कार्यकर्ता को थमा देते हैं, फिर उसे प्यार से बात करने लगते हैं। Rahul Gandhi की ये वीडियो सोशल मीडिया पर है और हर कोई इस पर अपनी टिप्पणी कर रहा है। भाजपा नेता अमित मालवीय ने इस वीडियो को शेयर कर कहा कि अभी कुछ दिन पहले कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने पार्टी के बूथ एजेंट्स की तुलना कुत्तों से की और यहां Rahul Gandhi अपनी यात्रा में एक कुत्ते को बिस्किट खिला रहे हैं और जब कुत्ते ने नहीं खाया तो वही बिस्किट उन्होंने अपने कार्यकर्ता को दे दिया। भाजपा नेता ने कहा कि जिस पार्टी का अध्यक्ष और युवराज अपनी पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ कुत्ते की तरह बर्ताव करे तो ऐसी पार्टी का लुप्त हो जाना ही स्वाभाविक है। इसी तरह पल्लवी सीटी ने लिखा कि कितना शर्मनाक है, पहले Rahul Gandhi ने हिमंता बिस्वा शर्मा को अपने कुत्ते की प्लेट से बिस्किट खिलाने की कोशिश की, फिर कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे ने पार्टी कार्यकर्ताओं की तुलना कुत्ते से की और अब शहजादे वही बिस्किट पार्टी कार्यकर्ता को दे रहे हैं। ये सम्मान करते हैं ये लोग अपनी पार्टी, अपने कार्यकर्ता, समर्थकों और मतदाताओं का। पल्लवी के इसी ट्वीट पर हिमंता बिस्वा शर्मा ने भी प्रतिक्रिया दी और कहा, सिर्फ Rahul Gandhi ही नहीं बल्कि उनका परिवार भी मुझे वो बिस्किट नहीं खिला पाया था। मैं एक गौरवान्वित असमिया हूं, भारतीय हूं, मैंने उसे खाने से मना कर दिया और कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया। एक इंटरव्यू में हिमंता बिस्वा शर्मा ने अपने साथ हुई इस घटना के बारे में बताया था। उन्होंने कहा था वो एक बैठक के लिए Rahul Gandhi से मिलने गए, लेकिन Rahul Gandhi वहां सिर्फ अपने कुत्ते पिद्दी के साथ खेलने में व्यस्त थे। बहुत जरूरी बात के बीच वो अपने कुत्ते के साथ खेलते रहे। चाय बिस्किट आया, उस प्लेट से उठाकर उन्होंने कुत्ते को बिस्किट दिया। हालांकि बाद में प्लेट से उठाकर खाने भी लगे। हिमंता बिस्वा शर्मा ने उसी क्षण निर्णय लिया कि वो कांग्रेस को छोड़ देंगे। मल्लिकार्जुन खड़गे ने हाल ही में बूथ एजेंट्स की तुलना कुत्तों से कर दी थी। उन्होंने कहा था कि हमारे यहाँ एक कहावत है, जब आप बाजार में जाते हो और आपको कुत्ता या कोई जानवर लेना हो तो आप उसके बारे में पूछताछ करते हो। अगर ईमानदार जानवर को भी लेना है तो उसका कान पकड़कर ऊपर उठाते हैं। ऊपर उठाने के बाद अगर वो भौंकता है तो वो ठीक है, अगर थोड़ी सी आवाज़ करता है तो वो ठीक नहीं होता, उसे कोई लेता नहीं। उन्होंने आगे कहा, इसलिए आप भी सिलेक्शन करते वक्त जो भौंकता है, जो लड़ता है, वो आपके साथ रहता है, उसे ले लो। अपने बूथ लेवल कमेटी को अध्यक्ष बनाओ। बूथ में ऐसे व्यक्ति को बैठाओ जो सुबह सात बजे जाए और जब वहां पर पेटी बंद हो जाए उसी वक्त उसे साइन करके बाहर आना चाहिए, नहीं तो आना जाना ठीक नहीं है। दिल्ली में शराब घोटाला मामले में ईडी ने आम आदमी पार्टी के खिलाफ बड़ा एक्शन लिया। ईडी ने आम आदमी पार्टी से जुड़े करीब एक दर्जन ठिकाने पर छापेमारी शुरू कर दी। इससे दिल्ली में सियासी गर्मी तेज हो गई। आम आदमी पार्टी के कोषाध्यक्ष और राज्यसभा सांसद एनडी गुप्ता से लेकर Arvind Kejriwal के निजी सचिव विभव कुमार के आवास पर भी छापा डाला। एनडी गुप्ता से ईडी शराब घोटाला मामले में पहले भी पूछताछ कर चुकी है। इसके अलावा दिल्ली जल बोर्ड के पूर्व मेंबर शलभ के यहां भी छापेमारी की जा रही है। सूत्रों के मुताबिक दिल्ली आम आदमी पार्टी के नेताओं और उनसे जुड़े लोगों के यहां छापेमारी मनी लॉन्ड्रिंग मामले में चल रही है, लेकिन अब तक ये साफ नहीं हो पाया कि मनी लॉन्ड्रिंग किस मामले में ईडी ने रेड की। Arvind Kejriwal इसी मामले में ईडी के समन को लगातार ठुकरा रहे हैं और ईडी पर सियासी आरोप लगा रहे हैं। इस छापेमारी के बाद आम आदमी पार्टी में खलबली मच गई। केजरीवाल के समर्थन में सबसे पहले शिवसेना यूबीटी के sanjay raut सामने आए, जो पात्रा चाल घोटाला मामले में महीने भर से जेल की हवा खाकर लौटे हैं। sanjay raut ने आम आदमी पार्टी के नेताओं के ठिकानों पर ईडी की छापेमारी को लेकर केंद्र सरकार और बीजेपी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि यह भी डेमोक्रेसी का मर्डर है। यदि देश में सरकार के खिलाफ कोई बात करता है तो ईडी उसके घर पहुंच जाती है। डेमोक्रेसी का मर्डर सिर्फ चंडीगढ़ में नहीं, पूरे देश में हुआ, महाराष्ट्र और झारखंड में भी हुआ। सुप्रीम कोर्ट डेमोक्रेसी की हत्या की बात करती है, लेकिन डेमोक्रेसी बचाने के लिए कुछ नहीं करती। क्या कर रही है, ये जनता की तरफ से सवाल है। दूसरी तरफ आतिशी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ईडी के गवाहों पर जबरन फर्जी बयान दर्ज करने का आरोप लगाया। प्रेस कॉन्फ्रेंस कर Atishi Marlena ने कहा कि आम आदमी पार्टी को डराने के लिए सुबह सात बजे से ही ईडी नेताओं के घर पर रेड कर रही है। ईडी को लेकर खुलासा करूंगी। दिन भर ईडी आम आदमी पार्टी के नेताओं के घर छापेमारी करती है और इस साजिश में मैं इन सबको बताना चाहती हूं कि पिछले दो साल से आम आदमी पार्टी नेताओं को डराया जा रहा है। जांच हो रही है लेकिन कुछ मिला नहीं। जांच में आज तक एक रुपया हाथ नहीं लगा। सिर्फ गवाहों के गवाह के बयान के आधार पर ही ईडी कार्रवाई कर रही है। एक गवाह ने बताया कि ईडी ने उसको थप्पड़ मारा। एक ने बताया कि गवाहों से जबरन बयान लिए गए। आतिशी ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का आदेश है कि कोई भी जांच एजेंसी गवाह को डराकर बयान नहीं ले सकती। इस आदेश के अंतर्गत ईडी भी आती है। अदालत के आदेश के अनुसार जांच के दौरान पूछताछ का सीसीटीवी फुटेज भी जमा करना होता है। Bureau report, news of India.
Congress के साथ दिक्कत यह है कि जब उसके हाथों में सत्ता होती है तो उसके नेता घोटालों में लिप्त हो जाते हैं और जब सत्ता में नहीं होते हैं तो सड़कों पर हीरोपंती दिखाते हैं। और अगर मामला कोर्ट में चला गया तो खुद के सीएम और मंत्री बताकर ऊपरी अदालत में मामले को ही खारिज करने पहुंच जाते हैं। इसी चक्कर में कर्नाटक के सीएम siddharamaiah सहित कई नेताओं को हाईकोर्ट ने तगड़ा झटका दे दिया है। कर्नाटक हाईकोर्ट ने एक विरोध प्रदर्शन के दौरान सड़क अवरुद्ध करने के मामले में मुख्यमंत्री siddharamaiah और अन्य कांग्रेस नेताओं पर दस हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया। कोर्ट ने यह भी कहा कि लोगों का प्रतिनिधि होने के कारण सड़क अवरुद्ध करने का कार्य स्वीकार नहीं किया जा सकता। कोर्ट ने जिस मामले में सख्त रुख अपनाया वह अप्रैल 2022 से जुड़ा हुआ है। इतना ही नहीं, कोर्ट ने siddharamaiah सहित सभी नेताओं को अगली सुनवाई पर पेश होने को भी कहा है। पीठ ने कांग्रेस नेताओं को फटकार लगाते हुए कहा, शहरी जीवन एक यातना है। विरोध प्रदर्शनों ने शहरों में स्थिति को और खराब कर दिया है। इसी कारण से सड़कों को जाम करने का कार्य मंजूर नहीं हो सकता है। हाई ग्राउंड पुलिस स्टेशन में 14 अप्रैल 2022 को सीएम siddharamaiah और अन्य कांग्रेस नेताओं के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई थी। कांग्रेस पार्टी ने एक ठेकेदार संतोष पाटिल की हत्या के मामले पर विरोध प्रदर्शन किया था और तत्कालीन मंत्री के एस ईश्वरप्पा के इस्तीफे की मांग की थी। न्यायमूर्ति कृष्ण एस दीक्षित की अध्यक्षता वाली पीठ ने विशेष अदालत के मुकदमे की कार्रवाई को रद्द करने की मांग की। सीएम siddharamaiah की याचिका को खारिज कर दिया। पीठ ने सीएम siddharamaiah को 6 मार्च को जनप्रतिनिधियों के लिए विशेष अदालत के समक्ष उपस्थित होने को भी आदेश दिया। अदालत ने अदालत ने एसआईसीसी महासचिव और कर्नाटक प्रभारी Randeep surjewala को 7 मार्च, परिवहन मंत्री Ramlinga Reddy को 15 मार्च और एमबी पाटिल को 11 मार्च को अदालत में उपस्थित होने के लिए कहा है। कोर्ट ने सभी नेताओं पर दस दस हजार रुपए का जुर्माना लगाया है। यह जुर्माना बेंगलुरु के हाई ग्राउंड्स पुलिस स्टेशन से जुड़ी पुलिस सब इंस्पेक्टर जाहिदा को मामले में घसीटने और उन्हें एक पक्ष बनाने के लिए लगाया गया है। सीएम siddharamaiah के वकील ने अपील किए जाने तक आदेश पर रोक लगाने का अनुरोध किया। पीठ ने इस पर ध्यान देने से इनकार कर दिया। साथ ही कहा कि यदि जनता के प्रतिनिधि कानून का पालन करेंगे तो लोग भी उनका पालन करेंगे। अगर विरोध प्रदर्शन सड़कों पर किया गया तो लोगों को परेशानी होगी। Bureau report, news of India. Congress ने ईडी गठबंधन के गुब्बारे में इतना ज्यादा हवा भर दिया कि उड़ने से पहले ही वह गुब्बारा फूट गया। नीतीश कुमार के गठबंधन से बाहर जाने के बाद इंडी गठबंधन में बिखराव तेज हो गया है। मौके की नजाकत को देखकर अब Uddhav Thackeray ने भी अपने सुर बदल लिए हैं। भाजपा को लेकर Uddhav Thackeray के बदले सुर ने महाराष्ट्र की राजनीति से लेकर देश की राजनीति तक में खलबली मचा दी है। भाजपा नेताओं ने भी दबे सुर कहना शुरू कर दिया है कि राजनीति में दरवाजे कभी बंद नहीं होते हैं। विपक्षी गठबंधन के दो बड़े मजबूत माने जाने वाले राज्य बिहार और महाराष्ट्र की राजनीति में बड़े बदलाव दिखने लग गए हैं। बिहार में तो नीतीश कुमार ने राजग में जाकर इंडी गठबंधन को करारा झटका दिया है। अब महाराष्ट्र में वैसी ही सुगबुगाहट है। Uddhav Thackeray ने एक रैली में कहा कि वह मोदी को बताना चाहते हैं कि हम कभी आपके दुश्मन नहीं थे, आज भी दुश्मन नहीं हैं। वह और शिवसेना उनके साथ थी। हमने पिछली बार अपने गठबंधन के लिए प्रचार किया था, आप प्रधानमंत्री बने, बाद में आपने हमें खुद से दूर कर दिया। हमारा हिंदुत्व और भगवा ध्वज आज भी कायम है। ठाकरे का यह बयान उस समय आया है जबकि लोकसभा चुनाव से पहले विपक्षी गठबंधन दरक रहा है और भाजपा नए पुराने साथियों को जोड़ रही है। महाराष्ट्र में भाजपा ने दो दलों शिवसेना और एनसीपी को तोड़कर अपने साथ लिया है। दोनों ही दलों के अधिकांश नेता भाजपा के साथ हैं। ऐसे में विपक्षी गठबंधन बेहद कमजोर हुआ है। Uddhav Thackeray सदन से लेकर अदालत और चुनाव आयोग तक पार्टी और चुनाव चिन्ह की लड़ाई हार चुके हैं। एनसीपी और कांग्रेस के साथ चुनाव में जाने पर उनकी दिक्कतें और बढ़ सकती हैं। Uddhav Thackeray महाराष्ट्र के सावंतवाड़ी में एक जनसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ की। Uddhav Thackeray ने कहा कि वह पहले भी कभी पीएम मोदी के दुश्मन नहीं थे और आज भी उनके दुश्मन नहीं हैं। पीएम मोदी ही वह व्यक्ति थे जिन्होंने शिवसेना के साथ संबंध जोड़ने का फैसला किया था। हम आपके साथ थे, शिवसेना आपके साथ थी, लेकिन बाद में आपने हमें खुद से दूर कर दिया। शिवसेना यूबीटी के प्रमुख ने हालांकि इसके साथ ही बीजेपी पर प्रहार करते हुए कहा कि हमारा हिंदुत्व और भगवा ध्वज आज भी कायम है, लेकिन बीजेपी आज उस भगवा ध्वज को फाड़ने की कोशिश कर रही है। पीएम नरेंद्र मोदी के पक्ष में Uddhav Thackeray के इस बयान पर राज्य विधानसभा के विपक्ष के नेता और कांग्रेस विधायक विजय वडेट्टीवार इस बयान को ज्यादा तूल नहीं देने की बात कहते हैं। उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं लगता कि वह ऐसा कुछ करेंगे, इसे तूल देना उचित नहीं होगा। इसके साथ ही वह कहते हैं कि ठाकरे की एक पंक्ति से ऐसा निष्कर्ष निकलता है, Uddhav Thackeray से सब कुछ छीन लिया गया, उनके पास क्या बचा है। ठाकरे एक स्वाभिमानी नेता हैं और वह ऐसा कुछ नहीं करेंगे। Bureau report, news of India.
Arvind Kejriwal ने Atishi Marlena को मंत्री क्या बनाया और उन्हें सबसे ज्यादा विभाग भी सौंप दिए। उसके बाद Atishi Marlena के मानो पर ही निकल आए हों और कई मामलों में तो वे केजरीवाल से भी दो कदम आगे निकलकर तथ्यहीन और अप्रमाणित बयान देने लगी। बिना कारण किसी सबूत के अब उन्होंने ईडी पर गंभीर आरोप लगाए तो पलटकर ईडी ने आतिशी के खिलाफ कार्रवाई करने की चेतावनी दे डाली। अगर ईडी Atishi Marlena के खिलाफ कार्रवाई करती है तो फिर Atishi Marlena के साथ Arvind Kejriwal की मुसीबत बढ़ जाएगी। आतिशी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आरोप लगाया कि ऐसी खबरें हैं कि ईडी आम आदमी पार्टी नेताओं के खिलाफ दिन भर छापेमारी करेगी। केंद्र की बीजेपी सरकार जांच एजेंसीज का इस्तेमाल पार्टीज को डराने के लिए कर रही है। उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि प्रवर्तन निदेशालय ने आबकारी नीति मामले से जुड़े गवाहों और आरोपियों के बयान जबरन तथा धमकी देकर दिलवाए हैं। मंत्री आतिशी के आरोपों पर प्रवर्तन निदेशालय ने जवाब दिया। उन्होंने कहा कि या तो आतिशी ने प्रवर्तन निदेशालय के खिलाफ झूठे, निराधार और दुर्भावनापूर्ण आरोप लगाए हैं। कुछ आरोपी के सीसीटीवी फुटेज हटाने के संबंध में ईडी पर लगाए गए आरोप पूरी तरह से झूठे और दुर्भावनापूर्ण हैं। ईडी ने आपके आरोपों को निराधार बताया और कहा कि वे कानूनी कार्रवाई करेंगे। मंत्री आतिशी ने आरोप लगाया कि दो साल की जांच के बावजूद एजेंसियों को कथित आबकारी नीति घोटाला में कुछ नहीं मिला। उन्होंने कहा कि कुछ दिन पहले एक आरोपी ने पूछताछ की सीसीटीवी फुटेज देने का अनुरोध करते हुए अदालत में अर्जी दायर की थी। ईडी ने उनका एक सरकारी गवाह से आमना सामना कराया था और ये ऐसे कमरे में हुआ जहां सीसीटीवी कैमरा लगा था। उन्होंने ये अर्जी दाखिल की क्योंकि ईडी द्वारा अदालत में दिया गया बयान उस कमरे में दर्ज किए गए बयान से अलग था। मंत्री ने दावा किया कि ईडी द्वारा अदालत में सौंपी गई फुटेज में ऑडियो नहीं था। उन्होंने कहा कि ईडी ने पूछताछ की वीडियो फुटेज की ऑडियो रिकॉर्डिंग डिलीट कर दी है। हमें विश्वस्त सूत्रों से पता चला कि ईडी ने मामले में की गई डेढ़ साल की पूछताछ की ऑडियो रिकॉर्डिंग डिलीट कर दी है। आतिशी ने कहा कि हमने अदालत से यह भी अनुरोध किया कि ईडी पूछताछ का वीडियो और रिकॉर्डिंग पेश करे। जांच एजेंसी पर सवाल उठाते हुए आतिशी ने कहा कि मेरे दो सवाल हैं, ईडी क्या छिपाना चाहती है? ईडी ने कितने बयान दर्ज किए? उनमें से कितने बयान कैमरे में दर्ज किए? उनमें से किन बयानों की ऑडियो रिकॉर्डिंग है? प्रवर्तन निदेशालय ने कहा कि सभी आरोपियों के बयान सीसीटीवी निगरानी के तहत दर्ज किए गए थे और आरोपी व्यक्तियों की उनकी मांग के अनुसार उनके मांगने पर उसके टेप उपलब्ध भी करवाए गए थे। इतना ही नहीं, ट्रायल कोर्ट को भी ये वीडियो प्रदान किए गए, एजेंसियों ने बताया। हालांकि सीसीटीवी फुटेज को केवल वीडियो प्रारूप में रिकॉर्ड किया गया था क्योंकि तत्कालीन उपलब्ध सीसीटीवी सिस्टम में ऑडियो रिकॉर्डिंग करने की सुविधा नहीं थी। ईडी अधिकारियों द्वारा कभी भी कोई ऑडियो रिकॉर्डिंग नहीं हटाई गई। ईडी के पहले के सीसीटीवी सिस्टम में ऑडियो सुविधा उपलब्ध नहीं थी। ईडी ने न्यायिक कार्यवाही में पेशेवर तरीके से सैकड़ों बयान दर्ज कराए। ईडी ने अपने जवाब में कहा कि आप नेताओं द्वारा अपने आरोपों के खिलाफ सबूतों को बदनाम करने के लिए रोजाना आधारहीन आरोप लगाए जाते हैं। अक्टूबर 2023 में ईडी कार्यालय में सीसीटीवी प्रणाली को नवीनतम सुविधाओं और उन्नत भंडारण सुविधा के साथ आधुनिक बनाया गया, जिससे पूछताछ की ऑडियो रिकॉर्डिंग सक्षम हो गई है। जांच एजेंसियों ने कहा कि दिल्ली शराब घोटाला मामले में आरोपी Sanjay singh सहित सभी आरोपियों से ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग की पूछताछ की गई थी।
Bureau report, news of India.
हिंदू मंदिरों और ऐतिहासिक धरोहरों पर मुस्लिमों ने जमकर कब्जे किए और उन्हें किसी मस्जिद या फिर किसी मजार का नाम दे डाला। वाराणसी के Gyanvapi मामला अभी चल ही रहा है, जिसमें हिंदू पक्ष को बड़ी सफलता मिली। लेकिन इन सब के बीच उत्तर प्रदेश के बागपत स्थित बदरुद्दीन शाह की मजार और लाक्षागृह विवाद में कोर्ट ने फैसला सुना दिया है। एडीजे कोर्ट ने इस मामले में 100 बीघा जमीन हिंदू पक्ष को सौंप दी है। पिछले 50 साल से ये मामला कोर्ट में था। ये मामला पहली बार 1970 में सामने आया था, जब मुस्लिम पक्ष की ओर से मुकीम खान नाम के एक शख्स ने लाक्षागृह को बदरुद्दीन शाह की मजार और कब्रिस्तान बता दिया। इसके बाद मामला कई सालों तक कोर्ट में चलता रहा। इस मामले में मुस्लिम पक्ष की ओर से ब्रह्मचारी कृष्णदत्त महाराज को प्रतिवादी बनाया गया। इस मामले में करीब 100 बीघा जमीन के मालिकाना हक को लेकर मामला कोर्ट में चलता रहा। हिंदू पक्ष की ओर से कोर्ट में सबूत पेश किए गए। कोर्ट में सुनवाई के दौरान दोनों पक्षों की ओर से दलीलें दी गईं और सबूत पेश किए गए। हिंदू पक्ष का कहना है कि लाक्षागृह महाभारत काल से मौजूद है, इसका इतिहास पांडवों से जुड़ा है। मुस्लिम पक्ष की ओर से इस मामले में कहा गया कि बरनावा में प्राचीन टीले पर शेख बदरुद्दीन की दरगाह और कब्रिस्तान है। वह सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड में दर्ज होने के साथ रजिस्टर्ड है। दूसरी तरफ बरनावा के लाक्षागृह स्थित संस्कृत विद्यालय के प्रधानाचार्य आचार्य अरविंद कुमार शास्त्री का कहना है कि यह ऐतिहासिक टीला महाभारत कालीन लाक्षागृह है। विवादित 108 बीघा जमीन पर पांडवकालीन एक सुरंग है। दावा किया जाता है कि इसी सुरंग के जरिए पांडव लाक्षागृह से बचकर भागे थे। इतिहासकारों का दावा है कि इस जगह पर जो अधिकतर खुदाई हुई है, एएसआई की देखरेख में उन्नीस सौ बावन में खुदाई भी की गई थी, जिसमें कई दुर्लभ अवशेष मिले थे। यहाँ खुदाई के दौरान 4500 साल पुराने बर्तन भी मिले थे। महाभारत काल के बताए गए ये बर्तन। महाभारत में भी लाक्षागृह की कहानी का वर्णन मिलता है। दुर्योधन ने पांडवों को जलाकर मारने के लिए एक योजना बनाई थी। उसने अपने मंत्री से इस लाक्षागृह का निर्माण करवाया था।
Bureau Report, News of India.